किसी तालाब में एक कच्छुआ रहता था तालाब के पास एक मांद थी उस मांद में एक लोमडी रहती थी दीरे दीरे कच्छुए और लोमडी में दोस्ती हो गई एक दिन वे तालाब के किनारे बाते कर रहे थे कि एक चीतव वहां आया दोनों अपनी अपनी जान बचाने के लिए भागे लोमडी तो तेज दोड़कर अपनी मांद में पहुँच गई पर कच्छुआ अपनी दीमी चाल के कारण तालाब तक नहीं पहुँच सका चीता एक चलांग में कच्छुए तक पहुँच गया कच्छुए को कहीं छिपने का भी मौका नहीं मिला चीते ने कच्छुए को मुँ में पकड़ा और उसे खाने के लिए एक पेड़ के नीचे चला गया लेकिन चीते द्वारा दाटों और नाखुनों का पूरा जोर लगाने पर भी कच्छुए के सक्त खोल पर खरोच तक नहीं आई लोमडी अपनी मान से यह सब देख रही थी उसने कच्छुए को बचाने की तरकीब सोची वह बोलेपन के साथ बोली चीते जी कच्छुए के खोल को तोड़ने का मैं आसान तरीका बताती हूँ इसे तालाब में फेंक तो थोड़ी देर में पानी से इसका खोल नरम हो जाएगा चीते ने कहा ठीक है यह कहकर उसने कच्छुए को तालाब में फेंक दिया बस फिर क्या था कच्छुआ तालाब में तैर कर दूर निकल गया और चीते से उसकी जान बच गई